फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे YouTube चैनल critical study में। आज है 14 दिसंबर 2023 और 14 दिसंबर 2023 से current affairs के जितने भी important question बनेंगे वो उनसे realated फैक्ट के बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन है, हाल ही में मानव अधिकार दिवस कब मनाया गया? मानवाधिकार दिवस कब मनाया गया? तो इस क्वेश्चन का right answer option B right होगा। 10 दिसंबर को विश्व मानव मानवाधिकार दिवस मनाया गया। अब बात है इंपॉर्टेंट डे की, तो दिसंबर में जितने भी इंपॉर्टेंट डे हैं उसके बारे में डिस्कस करते हैं। पहला है इंपॉर्टेंट डे एक दिसंबर को, एक दिसंबर को मनाया गया विश्व एड्स दिवस और बीएसएफ स्थापना दिवस। दो इंपॉर्टेंट डे हैं जो एक दिवस को मनाए गए हैं, विश्व एड्स दिवस और बीएसएफ स्थापना दिवस। दो दिसंबर को मनाया गया है विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस, राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस और अंतर्राष्ट्रीय गुलामी उन्मूलन दिवस। तीन इंपॉर्टेंट डे दो दिसंबर को मनाए गए हैं। तीसरा है तीन दिसंबर को विश्व विकलांग दिवस, चार दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस, पाँच दिसंबर को विश्व मृदा दिवस और राष्ट्रीय स्वयंसेवी दिवस। पाँच दिसंबर को दो इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं। छः दिसंबर को महापरिनिर्वाण दिवस मनाया गया है। सात दिसंबर को सशस्त्र सेना झंडा दिवस, अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस मनाया गया है। आठ दिसंबर को बोधि दिवस और नौ दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचारी विरोधी दिवस मनाया गया है और दस दिसंबर को मानव मानवाधिकार दिवस मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में देश के किस देश के यूके टू वाई थ्री रॉकेट को सफलतापूर्वक अंतरिक्ष में प्रतिक्षेपित किया है? तो इस क्वेश्चन का right answer option C right होगा। चाइना देश ने यानी चीन देश ने यूके टू वाई थ्री रॉकेट को सफलतापूर्वक अंतरिक्ष में प्रतिक्षेपित किया है, प्रतिक्षेपित किया है। ये है मैप में चाइना। चीन ने दुनिया के सबसे तेज इंटरनेट भी लॉन्च किया है। फिलीपींस ने चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव से बाहर निकलने की घोषणा की है। भारत ने चीन से सौर ऊर्जा आयात में 67 परसेंट सिक्सटी सेवन परसेंट की कटौती की है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के राजमुंदरी हवाई अड्डे पर एक टर्मिनल भवन, एक टर्मिनल भवन की आधारशिला रखी है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का right answer B option right होगा। आंध्र प्रदेश राज्य ने राजमुंदरी हवाई अड्डे पर एक टर्मिनल भवन बनाने की आधारशिला रखी है। ये है मैप में आंध्र प्रदेश, ठीक है ना। आंध्र प्रदेश से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। आंध्र प्रदेश सरकार ने पिछड़ा वर्ग जाति जनगणना शुरू करेगी, ठीक है ना। आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री को भ्रष्टाचार के आरोप में गिरफ्तार किया गया है, ठीक है ना। इसरो ने अपने पहले सूर्य mission Aditya L one, Aditya L one, Aditya L one को श्रीहरिकोटा से लॉन्च किया था। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री एन टी आर की यात्रा में स्मारक सिक्का भी जारी किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, चौथा क्वेश्चन है, हाल ही में नौ दिनों तक चले पुस्तक मेले पुस्तकालय का समापन किस शहर में हुआ है? तो किस शहर में हुआ है इसका समापन? सी ऑप्शन राइट होगा नई दिल्ली में। सी ऑप्शन राइट होगा नई दिल्ली में नौ दिनों से चल रहे पुस्तकालय मेले पुस्तकायन का समापन हुआ है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में सीमा पर अशांति बढ़ने पर थाईलैंड और किस देश के द्वारा एक टास्क फोर्स का गठन किया गया है? तो म्यांमार देश, यानी बी ऑप्शन म्यांमार देश के टास्क फोर्स गठित किया गया है, थाईलैंड और म्यांमार, ठीक है ना। चक्रवात माइकोंग बंगाल की खाड़ी से टकराया, इसका नाम भी म्यांमार के नाम पर म्यांमार ने रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में किस मुख्यमंत्री ने हाल ही में change makers of the year 2023 की सूची में स्थान अर्जित किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ए ऑप्शन राइट होगा, सुखविंदर सिंह सुक्खू। ये हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू जो कि change makers of the year 2023 में सूची में स्थान अर्जित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सातवां क्वेश्चन है, हाल ही में विष्णुदेव रॉय को किस राज्य के मुख्यमंत्री घोषित किए गए हैं? तो सी ऑप्शन राइट होगा छत्तीसगढ़। ये है मैप में छत्तीसगढ़ और ये है विष्णुदेव साय जिनको छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है, ठीक है ना। अब बात है छत्तीसगढ़ की, तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। छत्तीसगढ़ सरकार ने मुख्यमंत्री निर्माण श्रमिक पेंशन योजना शुरू की है। छत्तीसगढ़ के धमतरी में कमार जनजाति को आवास अधिकार मिला है। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ने ग्रामीण आवास न्याय योजना शुरू की है। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ने औद्योगिक प्रोत्साहन के लिए प्रोत्साहन पैकेज की भी घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ शिक्षा के क्षेत्र में सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो भारत ने केन्या देश, यानी बी ऑप्शन राइट होगा, केन्या देश के साथ शिक्षा के क्षेत्र में सहयोग पर समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नौवां क्वेश्चन है, हाल ही में स्वच्छता ओलंपियाड डेटॉल स्वच्छता अभियान डेटॉल हाइजीन ओलंपियाड के दूसरे संस्करण के विजेताओं में किसे राष्ट्रीय विजेता चुना गया है? तो अवरीत कौर को, अवरीत कौर यानी सी ऑप्शन राइट होगा। अवरीत कौर को स्वच्छता ओलंपियाड, डेटॉल हाइजीन ओलंपियाड के दूसरे संस्करण के राष्ट्रीय विजेता चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? दसवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने एक नया रिमोटिंग सेंसिंग उपग्रह अंतरिक्ष में प्रक्षेपित किया है? तो किस देश ने प्रक्षेपित किया है? चाइना देश ने। बी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाल ही में मुंबई सिटी एफसी ने किसी क्लब का नया मुख्य कोच घोषित किया है? तो किसे घोषित किया है? सी ऑप्शन राइट होगा, प्रेट कैट कैटकी को। सी ऑप्शन राइट होगा। ये है प्रेट क्रैक कैटकी, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, बारहवां क्वेश्चन है, हाल ही में G P A I summit 2023 कहाँ आयोजित की गई है? तो कहाँ आयोजित की गई है? सी ऑप्शन राइट होगा, नई दिल्ली में आयोजित की गई है। नई दिल्ली में G P A I summit 2023 आयोजित की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेरहवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस तमिल कवि को के जन्मदिन अवसर पर भारतीय भाषा दिवस के रूप में मनाने का प्रस्ताव किया है? तो इस क्वेश्चन का right answer option B right होगा, चिन्ना स्वामी सुब्रमण्यम भारती। यह है चिन्ना स्वामी सुब्रमण्यम भारती जो तमिल कवि है। तमिल कवि के इनके जन्मदिन पर अवसर पर भारतीय भाषा दिवस का प्रस्ताव किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाल ही में यूरेशिया यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन यानी ई ए यू किस देश के साथ मुक्त व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर करेगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, ईरान के साथ। बी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, हाल ही में चीन ने किस प्रांत की राजधानी किस प्रांत की राजधानी चेंगतू में 2027 कलात्मक जिम्मा जिम्नास्टिक विश्व चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा? तो सी ऑप्शन राइट होगा, सिचुआन प्रांत। ये कहाँ है? चाइना में है सिचुआन प्रांत, जो कि 2027 में कलात्मक जिम्नास्टिक विश्व चैंपियनशिप की मेजबानी की जाएगी। तो आशा करता हूँ कि आज की यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें व अपने उन दोस्तों को शेयर करें जो कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उनको इस वीडियो से काफ़ी मदद मिलेगी। हमारी Instagram page critical study three one को भी आप फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।